शाद दुलगरी साहब रहां कि लाल एक दिन में ठोड़ी बनता है कि हमालिया पहाड में सूरज की शुआएं टक्ष होती रहती है और सूरज की शुआओं में अल्लाँ ताला का थैसला शामिर होता है समझे है कि ऐस सूरज तो अपनी शुआओं से इतने ही टुकले को लाल बना दे मजाली सूरज की शुआएं की दूसरे पफर को लाल बना दे सारी मखलूक उनके हर्वा कंट्रोर में तो वो सूरज की शुआएं दो साल डाई साल तक तच होती रहती है और अल्ला का फैसला उसमें कारफर्मा होता है यहां तक आहस्ता आहस्ता पहले थोड़ी सब लाली आती तो थोड़ी सुर्खी थोड़ी डाई सायर है अई बना लाल हो जाता है प्टर लाल क्या से का फरमाया लाल हो जो के दिल सूरज की तरह हिडायत के आफ़ता वहेंगे जब शाजिर तालिबिन दोस्ते हैं अल्ला के महमबस्जिक ने तो उस वली अल्ला के खल्व के सूरज जो हिडायत का सूरज है उसके दिलों को तच्छ करती रहती अंदर अंदर और ये चमला हड़ी उसमें फासिल नहीं है माने नहीं रुकाउट नहीं अंदर अंदर रास्ते हैं खुटिया बारुवे भराते हैं दिलों में आपस में फ़स्या रास्ते है एक जो जो रोश्री वे उसमें दाखल होती रहती आए आइस्ता यहां तक कि वहीं देखता है कुछ दिन के बाद साल दो साल के बाद कि मैं क्या था और क्या हो गया तू थी वो कहता है तू ने मुसको क्या से क्या सोफ़े फिर आवा कर दिया पहले जा फिर जाने जा फिर जाने जाना कर दिया गेर सूरी तो पता है, या उसको पता भी नहीं चुलता है क्या हो रहा है, अंदर अंदर ऐसे सुथ, कुछ दिन के बाद मालू होता है यह हम क्या हो गए, बस ये चन बातें अरुश कर दें, मैं आपकी जवानी को जब चैलेंज करता हूँ, और तलब करता हूँ, और दावत देता हूँ, तो मुझे अपनी जवानी भी यादाता हूँ, मेरी जवानी अल्लाह की रहमत से, 17 साल की उमर में बैठ गुआ है, और मेरा मिजज शायराना भी था, आशिकाना में शायर भी, शायर बहुत ही कल्व का नाजुक होता है, और हुस्म से बहुत मतासिर होता है, ल पतनबाजी की हैं और आप जनाब हम लोगों की जवानी को अभी से हमको अल्लावाला बना रहे हैं। जवानी दी है, जवानी देने का मज़ा उठाकर फिर जवानी की को आपको वो मज़ा देना चाहता है। यानि मुझे गम नहीं है कि हमने दुन्या की गुल्शर्वे क्यों नहीं उडाए जवानी देकर अल्लह ताला ने देश्मार जवानी आता कर देए समझा ने? यह समझो वो करीम है वो थोड़े से अमल पर बहुत ज़ादा ज़ा देता है लहाज़ा जो एक जवानी देता है अल्लह ताला उसको करो जवानी देता है मरते दम तक उसको कभी बढ़ता मैसुस नहीं होता रूख के अंदर है